राष्ट्रीय सेवा भारती के सेवा संगम का शुभारंभ। सफलता की सौ कहानियों के बारे में जानेगा देश। जयपुर के जामडोली में केशव विद्यापीठ में राष्ट्रीय सेवा भारती के तीसरे सेवा संगम का शुभारंभ शुक्रवार को हो गया। सेवा संगम परिसर में एक प्रदर्शनी का आयोजन भी किया गया है, जिसका उद्घाटन विश्व जागृति मिशन के संस्थापक आचार्य सुधांशु जी महाराज ने किया। सेवा संगम में देश भर से आए और शिक्षा, स्वास्थ्य और भारत को स्वावलंबी बनाने के लिए कार्य कर रहे विभिन्न संगठनों ने अपने सेवा कार्यों को स्टॉलों पर प्रदर्शित किया। इस सेवा संगम को संघ प्रमुख डॉक्टर मोहन राव भागवत ने संबोधित किया।
डॉक्टर हेडगेवार की जन्म शताब्दी के समय ऐसा सोचा गया कि देश भर में इतना सारा काम हो रहा है तो उसको एक व्यवस्था में लाएं और उसके आधार पर उस कार्य का और विस्तार करें। तब से संघ में और सेवा विभाग के कार्य का प्रारंभ हुआ। कुछ वर्ष पश्चात औपचारिक सेवा विभाग भी बन गया। तो उसके द्वारा संघ की शाखाओं में आने वाले स्वयंसेवकों में सेवा की मानसिकता को जागृत करना, होती सब में है, सोई रहती है, उसको जगाना पड़ता है। सब लोग उत्साह में काम करने के लिए आते हैं, लेकिन उत्साह के कारण दृष्टि थोड़ी एक लक्षी बन जाती है, उनका ध्यान बटोरना। भाई जैसे देश की सुरक्षा एक विषय है, वैसे देशवासियों की सेवा भी दूसरा विषय है, उसकी आवश्यकता है। ये सारे काम वो सेवा विभाग करता है। और फिर संघ के स्वयंसेवक जो सेवा करते हैं उसका कुछ स्वरूप बनता है, तो उसके न्यास, संस्था, ये सब बन जाता है। एक ऐसी सेवा की एक बड़ी सृष्टि संघ के स्वयंसेवकों की खड़ी हुई है। और ये भी नहीं है कि देश में सेवा करने वाले पहले संघ के स्वयंसेवक हैं। हमारे देश में ये सेवा का मंत्र तो पहले से दिया गया है। अभी एक बार ऐसा सोचा गया कि सेवा कहने के बाद, सर्विस एक्टिविटी ऐसा कहने के बाद सामान्यतः देश के प्रबुद्ध जन मिशनरियों का नाम लेते हैं। दुनिया भर में मिशनरी अनेक संस्थाएं चलाते हैं, अनेक स्कूल चलाते हैं, अस्पताल चलाते, सबको पता है। तो भाई हिंदू समाज के संत सन्यासी क्या कर रहे हैं, ऐसा सोच के एक बार चेन्नई में, तमिलनाडु में जितने हिंदू संत हैं उनका अगर कोई सेवा केंद्र होगा, कोई सेवा करते होंगे, तो उसको आमंत्रित करके एक हिंदू सर्विस सेवा फेयर ऐसा किया गया।
तो ध्यान में आया कि दक्षिण के चार प्रांतों में, यानी राज्य के नाते अलग है, लेकिन कर्नाटक, कन्नड़ भाषी प्रांत, तेलुगु भाषी प्रांत, मलयालम भाषी और तमिल भाषी, केवल आध्यात्मिक क्षेत्र के हमारे आचार्य, मुनि, संन्यासी, भिक्षु सब मिला के जो सेवा करते हैं वो मिशनरियों की सेवा से कई गुना ज़्यादा है।
आपको बता दें कि सेवा भारती का पहला सेवा संगम वर्ष 2010 में बेंगलोर में आयोजित किया गया था। इसका ध्येय वाक्य परिवर्तन था। इसमें 980 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। वर्ष 2015 में दूसरा सेवा संगम नई दिल्ली में संपन्न हुआ, जिसका ध्येय वाक्य समरस भारत समर्थ भारत रहा। इसमें 3500 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। अब यह तीसरा सेवा संगम हो रहा है। सेवा भारती की तरफ से देश के 117 जिलों में बारह स्वयं सहायता समूह संचालित किए जा रहे हैं, जिनमें लगभग एक लाख बीस हजार सदस्य हैं। इन समूहों में दो हजार चार सौ इक्यावन समूह स्वावलंबन के कार्यों में सक्रिय हैं। देश के 55 जिलों में स्वयं सहायता समूह वैभवश्री रचना में सम्मिलित हो रहे हैं, जिसमें सत्ताईस हजार चार सौ चौरानवे सदस्य हैं। Khaskhabardotcom के लिए कैमरामैन सुरेश तानिया के साथ सत्येंद्र शुक्ला की रिपोर्ट।